ये देखिए, दर्शाइए कि किसी चतुर्भुज के सम्मुख भुजाओं के मध्य बिंदुओं को मिलाने मध्य बिंदुओं को मिलाने वाला रेखाखंड परस्पर समद्विभाजित करते हैं। चलिए हम लोग देखते हैं। तो पहले हम लोग यहाँ पे एक चतुर्भुज बना लेते हैं। कह रहा है किसी चतुर्भुज के तो हम लोग पहले एक यहाँ पे चतुर्भुज बना लेते हैं और इसका कुछ नाम दे देंगे यहाँ पर। चलिए तो हमारे पास यह एक चतुर्भुज हो गया। इसका नाम मैं यहाँ पर ए बी सी डी ही देता हूँ। क्या कह रहा है कि किसी चतुर्भुज के सम्मुख भुजाओं के मध्य बिंदु। अच्छा मैं क्या करता हूँ, इस चतुर्भुज के भुजाओं के मध्य बिंदु ले लेता हूँ। पी क्यू आर और यहाँ पर मैं एस ले लेता हूँ। क्या कह रहा है कि चतुर्भुज के सम्मुख भुजा, तो ए बी के सम्मुख आपका डी सी हो जाएगा, ए डी के सम्मुख आपका बी सी हो जाएगा। तो इनके मध्य बिंदुओं को मिलाने वाली रेखाखंड, यानी कि यह पी आर और यहाँ पर ये क्यू एस, ये क्या करते हैं, परस्पर समद्विभाजित करते हैं, यानी एक दूसरे को दो बराबर भागों में बांटते हैं। ठीक है, ये इसके बराबर और ये इसके बराबर होगा, ये हमें दिखाना है। अच्छा, अगर मैं यहाँ पे एक रचना करूं, इन सभी मध्य बिंदुओं को ऐसे मिलाऊं, तो यहाँ पर एक चतुर्भुज बनेगा और इसको हम लोग यहाँ पे साबित कर सकते हैं कि यह आपका क्या है, समांतर चतुर्भुज होगा। और हम लोग जानते हैं कि समांतर चतुर्भुज के विकर्ण एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं। ठीक है, ये हम लोग कह सकते हैं ऐसा। तो पहले हम लोग पहले इसको लिखते हैं कि क्या दिया हुआ है। हम लोग लिखते हैं कि ए बी सी डी एक चतुर्भुज है, ठीक है, और क्या दिया है कि पी क्यू आर तथा एस क्रमशः A B B C C D तथा डी ए का मध्य बिंदु है। तो सिद्ध करना है, तो सिद्ध करना है, क्या सिद्ध करना है कि इनके सम्मुख भुजाओं के मध्य बिंदु, तो ये आपका पी आर हो जाएगा मध्य बिंदु को मिलाने वाली रेखाखंड, सम्मुख भुजाओं के मध्य बिंदु को मिलाने वाली रेखाखंड एक दूसरे को समद्विभाजित करती है दिखाना है। तो हमें क्या साबित करना है कि यहाँ पर ये जो पी आर तथा क्यू एस जो है, पी आर तथा क्यू एस एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं।
समद्विभाजित करते हैं, ये हमें दिखाना है। चलिए अब हम लोग इसका प्रमाण देख लेते हैं। बहुत सिंपल सा है। प्रमाण देखने से पहले इसमें एक मुझे छोटी सी रचना करनी होगी। रचना में क्या करते हैं, विकर्ण, कोई भी विकर्ण मिला देते हैं, ए सी को मिलाए। हम लोग शुरू में साबित किए थे ना, उसी तरह से हम लोग यहाँ भी करने वाले हैं। पहले हम लोग समांतर चतुर्भुज दिखा देंगे ना तो हमारा काम हो जाएगा। तो मैंने ए सी विकर्ण को मिलाया है और मैं इसे डॉटेड कर दूंगा क्योंकि ये हमारी रचना है। ठीक है, चलिए इसके प्रमाण में थोड़ा सा समझिए। यहाँ हम लोग चलेंगे पहले त्रिभुज ए बी सी में, ए बी सी में यहाँ पी और क्यू मध्य बिंदु है ना जी, ए बी और बी सी के, तो इनको मिलाने वाली रेखाखंड तीसरे भुजा के समांतर या उसकी लंबाई में आधी हो जाएगी, हो जाएगी। तो हम लोग लिख सकते हैं यहाँ पर कि P तथा Q क्रमशः ए बी तथा बी सी का मध्य बिंदु है, मध्य बिंदु है। तो इस इसीलिए यहाँ पर यह पी क्यू समांतर हो जाएगा ए सी के तथा पी क्यू आधा हो जाएगा लंबाई में ए सी के। कैसे? तो मध्य बिंदु प्रमेय से, मध्य बिंदु प्रमेय से समीकरण एक मान लेते हैं। अब चलते हैं दूसरे वाले त्रिभुज में, त्रिभुज ए डी सी में, इसमें आइए। तो हम लोग यहां भी देख रहे हैं कि आपका आर तथा एस क्रमशः सी डी तथा डी ए का मध्य बिंदु है, मध्य बिंदु है। तो इस कारण से हम लोग लिख सकते हैं कि आपका जो एस आर है या एस आर समांतर हो जाएगा ए सी के तथा एस आर आधा हो जाएगा लंबाई में ए सी के। ये समीकरण दो लेते हैं मध्य बिंदु प्रमेय से, ये भी मध्य बिंदु प्रमेय से। तो यहां लिख सकते हैं समीकरण एक तथा समीकरण दो से, इन दोनों समीकरणों से, यहां और यहां से हम लोग क्या लिख सकते हैं जी, तो हो जाएगा यहां से आपका पी क्यू समांतर हो जाएगा एस आर के तथा पी क्यू बराबर हो जाएगा एस आर के। समझ गए ना? यह इसके समांतर और हाफ़ है और यह इसके समांतर और हाफ़ है, तो यह इसके बराबर बराबर और समांतर नहीं हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा, बराबर भी हो जाएगा और समांतर भी हो जाएगा, समांतर भी हो जाएगा और बराबर भी हो जाएगा। तो हम लोग देख रहे हैं कि चतुर्भुज के एक भुजा, एक सम्मुख भुजा का युग्म बराबर भी हो गया और समांतर भी हो गया, इसलिए यहाँ कह देंगे कि पी क्यू आर एस यानी कि वह जो चतुर्भुज है वह एक समांतर चतुर्भुज हो जाएगा, एक समांतर चतुर्भुज है। ठीक है, और यहाँ पे हम लोग जानते हैं, लिख सकते हैं कि हम जानते हैं कि समांतर चतुर्भुज के विकर्ण, समांतर चतुर्भुज के विकर्ण एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं, समद्विभाजित करते हैं। तो यहाँ से जब ये एक दूसरे को इसके विकर्ण समद्विभाजित करते हैं, अतः हम यहाँ लिख सकते हैं कि पी आर तथा क्यू एस एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं। ये हम लोग यहाँ पे लिख सकते हैं। तो ये हमने प्रमाणित करके दिखा। चलिए क्वेश्चन।